डेली, वीकली और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे, महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो है मकर यानी कि CAPRICORN के अप्रैल 2023 के मासिक राशिफल के बारे में। कैसा रहेगा अप्रैल का महीना मकर के लिए? जो मेरा मासिक राशिफल होता है वो जीवन की प्रमुख चीज़ों पर आधारित होता है। जनरल प्रेडिक्शंस, कौन कौन से योग बन रहे हैं, career, business, income, investment, love life, married life, student, सेहत, इन सब पर आधारित होता है। और वीडियो के अंत में मैं कुछ विशेष उपाय भी अवश्य बताता हूं जिसके करने से महीने की सकारात्मकता अवश्य बढ़ेगी। कहाँ से देखें राशिफल? टेक्निकली लग्न राशि से और चंद्र राशि से अलग अलग राशिफल नहीं बनाए जा सकते, क्योंकि आपको समझना पड़ेगा राशिफल केवल सामान्य विश्लेषण होते हैं जो ग्रहों की गोचरीय स्थिति पर आधारित होते हैं। मेरे हिसाब से अगर आपको अपना लग्न पता है तो लग्न से देखा कीजिए, जिनको अपना लग्न कंफर्म नहीं है वो चंद्र राशि से देख सकते हैं। इन शॉर्ट अगर आपका लग्न है मकर, अगर आपकी राशि है मकर, दोनों ही इसको ऑब्जर्व कर सकते हैं। लग्न आपका भौतिक जीवन है, राशि आपका मन है। इस हिसाब से भी आप राशिफल को देख सकते हैं। राशिफल गाइडलाइंस होती हैं, गाइडेंस के लिए दिया जाता है। तो शुरुआत करते हैं मकर के लिए आने वाले महीने के मासिक राशिफल का जनरल प्रेडिक्शंस के साथ। शुरुआत जनरल प्रेडिक्शन से करेंगे। आ, सबसे पहले लग्न को देखेंगे। लग्न पर मंगल का प्रभाव पूरे महीने बने रहेगा। मंगल छठे घर से अपनी आठवीं दृष्टि लग्न पर डालेंगे। मंगल का छठे घर में होना अच्छा होता है। मंगल का ये जो स्थान है ये उनके एक अच्छे स्थानों में से गिना जाता है। तीन, छः, दस, ग्यारह, यहाँ पे बहुत अच्छे प्रभाव देते हैं। व्यक्ति को बहुत कॉम्पिटिटिव बनाते हैं, व्यक्ति को बहुत एग्रेसिव तो नहीं कहूँगा, लेकिन हाँ अपने कार्यों को पूरा करने में मदद देते हैं, लीगल कार्यों को पूरा करने में मदद देते हैं। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि मंगल आपके लग्न के स्वामी के साथ अच्छे संबंध नहीं रखते, यानी कि शनि महाराज के साथ। छठे भाव में बैठे मंगल आपके कई रुके हुए कार्य बनाएंगे, लीगल कार्य जैसे मैंने कहा उसमें अवश्य आपको सहायता देंगे, लेकिन एक फ्रस्ट्रेशन पूरे महीने उत्पन्न करेंगे। इस महीने आपको समझ नहीं आएगा कि आप फ्रस्ट्रेट क्यों हैं, आप इरिटेट क्यों हैं, आप छोटी छोटी बातों पर इरिटेट हो जाएंगे और वो चीज़ आपके जीवन में विघ्न उत्पन्न करेगी, वो चीज़ आपके जीवन में एक कंटिन्यूटी को अफेक्ट करेगी। कई चीज़ों में अनस्टेबिलिटी इसीलिए ही आ जाएगी केवल क्योंकि आप बहुत फ्रस्ट्रेट रहेंगे। उन बातों को जिनको आप इग्नोर कर दिया करते थे इस महीने वो बहुत नहीं कर पाएंगे। ये जो मंगल है वो नीच अभिलाषी भी हैं, क्योंकि अपनी नीच की राशि की तरफ बढ़ रहे हैं, मई में नीच के हो जाएंगे। तो ये सारी चीज़ें मिलकर आपको फ्रस्ट्रेट बहुत करेंगी। महीना ठीक ठाक है, लेकिन ये फ्रस्ट्रेशन का जो फैक्टर है इस पर बहुत ध्यान दीजिएगा।
महीने के पहले हफ्ते में, यानी कि अप्रैल के पहले हफ्ते में, चौथा भाव बहुत ग्रहों से घिरा हुआ रहेगा। राहु है, शुक्र है, बुध है। अब क्योंकि शुक्र आपके योग कारक है, उनका चौथे घर में होना प्रॉपर्टी आदि के लिए लाभ दिला सकता है, लेकिन फैमिली लाइफ के लिए बहुत अच्छा नहीं होगा। अप्रैल के प्रथम मास में ही, आप अप्रैल के प्रथम हफ्ते में ही थोड़ा घर में बहस हो सकती है, घर में किसी की तबीयत बिगड़ सकती है और कहा सुनी बहुत होगी। एक अनिश्चितता का भाव घर में रहेगा, एक उच्चाट सा माहौल रहेगा, मतलब कि एक दूसरे को देखकर ही थोड़ा सा जब होता है ना घर में कि एक जलन का भाव भी आ सकता है, गुस्से का भाव भी आ सकता है। तो अपनी फैमिली लाइफ पर थोड़ा फोकस कीजिएगा, थोड़े से प्रयास करेंगे छोटे-छोटे तो चीज़ें फिर भी ठीक हो सकती हैं। शुक्र इस महीने राशि परिवर्तन करेंगे, आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है शुक्र, क्योंकि योग कारक ग्रह है। योग कारक ग्रह जीवन में कार्यों को पूरा करता है, तो आपके जो योग कारक ग्रह हैं वो बहुत स्ट्रांग पोजीशन में आ जाएंगे 6 तारीख को। वो पंचम भाव में आ जाएंगे, 10वें घर के स्वामी हैं, इसके साथ ही पंचम भाव के ही स्वामी हैं। लक्ष्मी स्थान में आ रहे हैं, पैसा बढ़ेगा। 10वें भाव के स्वामी त्रिकोण में आ रहे हैं, राजयोग बनेगा, यानी कि कार्य क्षेत्र में आगे बढ़ने की संभावना बनेगी, इनकम की अपॉर्चुनिटीज बढ़ेंगी। तो जो नकारात्मकता फैमिली लाइफ में आ रही थी वो महीने के पहले हफ्ते में ही ज़्यादा आएगी। उसके बाद क्योंकि आपके योग कारक ग्रह बहुत अच्छी पोजीशन में आ जाएंगे तो चीज़ें ठीक होना शुरू हो जाएंगी। लग्न के स्वामी धन स्थान में पूरे महीने बने रहेंगे, बल्कि अभी बहुत लंबे समय तक बने रहेंगे। शनि महाराज की बात कर रहा हूँ, अपनी ही राशि में है तो धन धीरे धीरे करके आपका बढ़ता जाएगा। सूर्य राशि परिवर्तन करेंगे और उच्च के आपके चौथे घर में हो जाएंगे। अब देखिए चौथे घर में कितने सारे ग्रहों का प्रभाव हो रहा है। जैसा मैंने कहा, राहु शुक्र बुध पहले रहेंगे, फिर सूर्य आ जाएंगे, 22 को बृहस्पति आएंगे, 21 को बुध वक्री हो जाएंगे, शनि की दृष्टि है। अब चौथा भाव माता का स्थान है, चौथा भाव फैमिली का स्थान है, तो अपनी माता जी की सेहत का आपको बहुत ध्यान देना है इस महीने। और एक्सीडेंट के आपके योग बन रहे हैं। अगर वाहन चलाते हैं, ट्रैफिक में जाते हैं, ट्रैवल करते हैं बहुत, इवन ये जो एक्सीडेंट की बात करता हूँ ना केवल ऑटोमोबाइल से, वैसे भी आपको थोड़ी बहुत छोटी मोटी इंजरी हो सकती है। तो इस महीने इन सब चीज़ों का बहुत ध्यान दीजिएगा, एक्सीडेंट के, इंजरी के आपके योग बन रहे हैं। सूर्य चौथे घर में उच्च के हो जाएंगे तो हाँ, प्रॉपर्टी आदि खरीदने में मदद आपकी कर सकते हैं, लेकिन क्योंकि वो भी अष्टम के स्वामी है तो वो भी फैमिली लाइफ में थोड़ी अनिश्चितता लेकर आएंगे। अच्छी चीज़ है कि शनि लग्न के स्वामी है तो अगर घर में कोई बड़ा है तो उसके कारण चीज़ें तब भी व्यवस्थित रहेंगी। लेकिन अगर आप एक न्यूक्लियर फैमिली में रहते हैं जहाँ पे कोई बड़ा नहीं है, 4 ही लोग हैं, 3 लोग हैं, तो घर में बहुत माहौल अजीब सा रहेगा।
बुध इस महीने वक्री हो रहे हैं और वो भी आपके चौथे घर में ही हो रहे हैं। अगर कोई आपको प्रॉपर्टी का लेन देन का काम करना है तो वो 21 तारीख से पहले कर लीजिएगा। उसके बाद अगर करेंगे तो उस पर विघ्न आएंगे, डॉक्यूमेंटेशन की प्रॉब्लम आ सकती है और कुछ कार्य आपके अटक भी सकते हैं। बुध क्योंकि आपके लिए नवम भाव के स्वामी हैं, उनका वक्री होना ये बताता है कि घर के बड़ों से आपका या फिर अपने कार्य क्षेत्र में अपने बड़ों से आपका कुछ वाद विवाद भी हो सकता है। तो ये महीना ऐसा ही लग रहा है कि फैमिली लाइफ के लिए थोड़ा सा नकारात्मक जाता हुआ दिख रहा है। अब इन सब चीज़ों में सुधार कौन ला सकता है? इन चीज़ सब चीज़ों में सुधार एक ही ग्रह ला सकते हैं आपके लिए, वो है बृहस्पति महाराज, क्योंकि वो चौथे घर में आपके 22 तारीख को आ जाएंगे। उनके आने के बाद, क्योंकि वो बृहस्पति हैं, देवगुरु बृहस्पति हैं, भाग्य के कारक हैं, नैसर्गिक शुभ ग्रह हैं, उनके चौथे घर में के घर में आने के बाद चीज़ें बहुत हद तक ठीक होना शुरू हो जाएंगी। लेकिन 22 तारीख तक आपको अपनी फैमिली लाइफ का, अपनी इमोशनल लाइफ का भी, क्योंकि चौथा भाव इमोशंस का भी होता है, इन सब चीज़ों का आपने बहुत ज़्यादा ध्यान देना है। केतु 10वें घर में बने रहेंगे। अब इस महीने कई बार आपके अंदर आलस्य बहुत आएगा, अपने कार्य बहुत अपूर्ण छोड़ना शुरू कर देंगे। वो पर्सनल लाइफ में भी होगा, प्रोफेशनल लाइफ में भी होगा। इस महीने के पॉजिटिव पॉइंट्स क्या हैं? कुछ लीगल कार्य आपका अटक रहा था, पूर्ण हो सकता है। धीरे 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 करके जीवन में एक लय आती जाएगी और जैसे ही बृहस्पति का अच्छा परिवर्तन होगा आपके लिए, चीज़ें ठीक होना शुरू हो जाएंगी। आज कुछ कार्य आपके जो अटक रहे थे वो इस महीने पूरे हो सकते हैं। एक मैच्योरिटी आपके अंदर अवश्य आएगी और सही जगह पर एग्रेशन का कंट्रोल, एग्रेशन आप यूज़ कर सकते हैं। गलत जगह पर एग्रेशन का उपयोग गलत ही प्रभाव देता है, लेकिन सही जगह पर हल्की सी एग्रेशन का कभी-कभी उपयोग बहुत अच्छा प्रभाव दे देता है और ये महीना आपके लिए वैसा ही दिख रहा है। नेगेटिव क्या हो सकता है? अचानक से सेहत और इंजरी ये बिगड़ सकती है, मतलब कि सेहत बिगड़ सकती है और इंजरी हो सकती है, इसका आपको थोड़ा ध्यान देना है। अब कई बार बहुत सप्रेस्ड फील करेंगे, आपको ये लगेगा कि लोग बहुत एक्सपेक्टेशंस आपसे रखते हैं और लोगों का और सामाजिक बंधन बहुत है, वो चीज़ भी आपको थोड़ा परेशान करेगी। और अचानक से मिली सक्सेस इस महीने आपको नुकसान दे सकती है, क्योंकि उसके कारण आप थोड़ा सा ज़्यादा उत्साहित हो जाएंगे और कुछ गलत कदम भी उठा सकते हैं। तो अगर सक्सेस अचानक मिलती है थोड़ा धैर्य रखिएगा। करियर की तरफ चलते हैं। करियर के हिसाब से महीना वैसे तो अच्छा है, बस एक पॉइंट है कि केतु 10वें घर में बैठे हुए हैं और 22 तारीख तक उन पर किसी शुभ ग्रह का प्रभाव नहीं रहेगा। तो ये वो समय है जब आप थोड़ा सा अपनी जॉब को छोड़ने का डिसीजन ले सकते हैं। सब कुछ ठीक चल रहा हो तब भी, कुछ प्रॉब्लम चल रही हो तब तो और ज़्यादा थोड़ा ये चांसेस इसके बन जाते हैं।
अगर आपकी कुंडली में चंद्रमा थोड़े पीड़ित हैं तो इस महीने बार बार ये ख्याल मन में आएगा कि जॉब छोड़ दूं, जॉब छोड़ दूं, कुछ और कर लूं। थोड़ा सा धैर्य बना के रखिएगा, क्योंकि जैसे जैसे महीना आगे बढ़ेगा चीज़ें आपके लिए अच्छी होती जाएंगी, क्योंकि दसवें घर पर इस महीने आपके बृहस्पति का प्रभाव आने वाला है बाईस तारीख को, तो वहाँ तक अपने कार्य क्षेत्र में आपको बहुत धैर्य बनाकर रखना है। एक और अच्छी चीज़ होगी कि दसवें घर के स्वामी जो हैं आपके शुक्र, वो अपनी ही राशि में स्वराशि के पंचम भाव में चले जाएंगे और वहाँ पर वो, क्योंकि योग कारक ग्रह हैं, आपके कार्य क्षेत्र में आ रही उलझनों को दूर करेंगे। छः तारीख को ये होगा और करियर में पैसा भी आपका बढ़ सकता है क्योंकि वो पंचम से लाभ स्थान को देखेंगे। तो ओवरऑल ये महीना अच्छा है। बस केतु का दसवें घर में होना बार बार आपको अपने जॉब को छोड़ने के बारे में विचार करने पर मजबूर करेगा और कार्य क्षेत्र में आपका मन भी नहीं लगेगा, कुछ गलतियां भी होंगी। कार्य क्षेत्र में इंजॉय अपने समय को नहीं कर पाएंगे। वैसे तो इंजॉय कम ही लोग कर पाते हैं कार्य क्षेत्र में, लेकिन ये महीना ऐसा है कि आपका बिल्कुल भी मन अपने कार्य क्षेत्र में कई बार नहीं लगेगा, उसके कारण थोड़ी प्रॉब्लम उत्पन्न हो सकती है। उसको आपने कंट्रोल कर लिया, अपने मन को कंट्रोल कर लिया, तो ये महीना कार्य क्षेत्र के लिए अच्छा साबित हो सकता है। मैंने शुक्र की बात कही, उसके साथ ही जो आपका अर्थ त्रिकोण है उसमें पाप ग्रह है सारे, शनि, मंगल और केतु। तो ये जो संगम हो रहा है ये कार्य क्षेत्र के लिए बहुत अच्छा भी हो सकता है। करियर के लिए, बिजनेस के लिए जो क्रूर ग्रह हैं वो और अच्छा प्रभाव देते हैं। तो आप अपने करियर में आगे भी बढ़ सकते हैं, बस अगर आपने अपनी मानसिक स्थिति पर कंट्रोल अपने कार्य क्षेत्र में रखा तो। सूर्य चौदह तारीख को आकर दसवें स्थान को देखेंगे और क्योंकि सूर्य आपके आठवें घर के भी स्वामी हैं और दसवें घर के स्वामी अपने से आठवें में आ रहे हैं, तो अगर आप जॉब चेंज करने के बारे में सोच रहे थे तो महीने के मध्य भाग के बाद आपको अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। लेकिन सूर्य दिग्बल अपना पूरा लूज कर देंगे। कार्यक्षेत्र में अथॉरिटी की कमी रहेगी। अगर आप बड़ी पोजीशंस पे भी काम करते हैं, ये महीना वो है जब आपके जूनियर्स भी आपका कहना ढंग से नहीं मानेंगे, आपके ऑर्डर्स को ढंग से नहीं कंसीडर किया जाएगा, आपके एक्शंस पर बार बार क्वेश्चंस रेज किए जाएंगे। बृहस्पति 22 तारीख को आ जाएंगे, लेकिन उससे पहले एक और चीज़ होगी, बुध वक्री हो जाएंगे। बुध चौथे घर में वक्री होकर सीधा दसवें घर को देखेंगे 21 तारीख को। तो इससे आसपास के जो दो तीन दिन है यहाँ पर आपको बहुत ध्यान देना है, क्योंकि कुछ गलतियां आपसे कार्यक्षेत्र में हो सकती है, कुछ गलत साइन कर देंगे, कुछ गलत ईमेल भेज देंगे, कुछ गलत डॉक्यूमेंट्स पर आप साइन कर देंगे और रिटर्न मिस्टेक्स आपसे बहुत हो सकती हैं, कम्युनिकेशन एरर्स बहुत हो सकते हैं। तो उस चीज़ का आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देना है।
बृहस्पति का राशि परिवर्तन आपके करियर के लिए बहुत अच्छा रहेगा। कारण क्या है? बृहस्पति अपने आप में बहुत शुभ ग्रह है और आपके लिए वो बारहवें घर के स्वामी है और आपके लिए तीसरे घर के स्वामी है, यानी कि चेंज दिखा रहा है। क्योंकि बारहवें घर का यहाँ पे योग आ गया तो जो लोग विदेश में जॉब ढूंढ रहे थे उनके लिए बहुत अच्छा है। और अगर आप अपने कार्य क्षेत्र में ट्रांसफ़र चाहते थे, इंटरनल ट्रांसफ़र हो, सिटी ट्रांसफ़र हो, दोनों के लिए ही योग बृहस्पति आकर बना सकते हैं। तो ओवरऑल कहूँ तो महीना कार्यक्षेत्र के लिए अच्छा है, बस मानसिक स्थिति पर बहुत ज़्यादा नियंत्रण आपको रखना है। इस महीने के पॉजिटिव पॉइंट्स क्या हो सकते हैं? आ, कुछ प्रोडक्टिव आइडियाज़ आएंगे। अगर आप प्रेजेंटेशंस देते हैं तो उसमें आपको उसकी मदद मिलेगी। नई अपॉर्चुनिटीज़, जॉब अपॉर्चुनिटीज़ इस महीने अवश्य आएंगी। पैसा बढ़ता हुआ दिख रहा है, शुक्र का प्रभाव मैंने कहा जैसे लाभ स्थान पे है तो पैसा बढ़ सकता है। और आप अपने करियर के फ्यूचर को लेकर बहुत सीरियस हो जाएंगे। शायद कुछ ऐसा घटित होगा इस महीने, मुझे लग रहा है, जो आपको, जो आप अब तक अपने करियर को फॉर ग्रांटेड ले रहे थे वो नहीं लेना शुरू कर देंगे, वो बंद कर देंगे आप और अपने करियर को ग्रांटेड नहीं लेंगे और आपको समझ आ जाएगा कि हाँ अब कुछ चेंज लाना है। और ये भी बहुत महत्वपूर्ण होता है। कभी-कभी व्यक्ति बहुत ईजीली चीज़ों को लेना शुरू कर देता है, उसको वैल्यू नहीं पता चलती या उस चीज़ की वैल्यू नहीं रहती, और जब कुछ झटका लगता है फिर उसको समझ आता है कि हाँ जो मेरे पास है वो बहुत महत्वपूर्ण है, उसको और अच्छा कैसे करें। तो ये उस हिसाब से एक अच्छी चीज़ दिख रही है। नेगेटिव, लेजीनेस बहुत रहेगी, जैसे मैंने कहा कार्यक्षेत्र में मन नहीं लगेगा, लेजीनेस बहुत रहेगी और उसके कारण अपने कार्य बिगाड़ेंगे, डिले करवाएंगे। अगर आपने इस महीने किसी पर डिपेंडेंट होकर कोई काम छोड़ दिया, कभी-कभी होता है आप काम करते हैं, आप किसी कलीग को बोल देते हैं कि भाई मुझसे ये नहीं हो रहा या मेरे को कहीं जाना है, मेरा कोई कार्य है, तुम देख लेना, वो आपने किया तो प्रॉब्लम बहुत होगी क्योंकि वो कार्य आपका ढंग से नहीं होगा। और रिदम की कमी, कार्यक्षेत्र में रिदम की कमी, लय की कमी आपको इस महीने थोड़ा तंग कर सकती है। अगर आप मीडिया, इंटरनेट, कम्युनिकेशन और मार्केटिंग से जुड़ा कुछ भी कार्य करते हैं तो ये महीना ओवरऑल तो आपके लिए अच्छा रहेगा। बिजनेस, जहाँ तक बिजनेस की बात है, ये महीना ठीक ठाक दिख रहा है। एक तो सप्तम भाव बिजनेस का होता है, सप्तम से जो अष्टम भाव है यानी कि लग्न से दूसरा स्थान, वहाँ पर शनि महाराज रहेंगे, लग्न के स्वामी है, धन स्थान के स्वामी है। एक कंसिस्टेंसी आना शुरू हो जाएगी, एक स्टेबिलिटी आना शुरू हो जाएगी। 22 तारीख तक बृहस्पति की दृष्टि सप्तम पर बनी रहेगी, अच्छा है। और इसके साथ ही 22 तारीख के बाद भी बृहस्पति केंद्र में आ रहे हैं आपके, जो सप्तम से दसवां स्थान है, यानी कि आपको अपने बिजनेस में नए ऑर्डर्स, नया कार्य मिलना शुरू हो जाएगा 22 तारीख के बाद से। अब जब कार्य मिलता है बिजनेस में तो ज़रूरी नहीं कि एकदम मुनाफा हो जाता है, एकदम पैसा आ जाता है। जो लोग बिजनेस करते हैं उनको पता है एक एक फ्लो होता है, पहले काम आया, आपने डिलीवर किया, फिर पैसा आया, तो ऐसा होता है। लेकिन काम मिलना शुरू हो जाएगा, नया कार्य मिलना शुरू हो जाएगा, नए ऑर्डर्स आना शुरू हो जाएंगे, कुछ नई चीज़ें भी आप इस महीने अपने बिजनेस में ऐड ऑन कर सकते हैं। सूर्य भी चौथे घर में आ जाएंगे, जो दोबारा सप्तम से दसवां स्थान है। कुछ सरकारी कार्य अटक रहे थे उसमें आपको सहायता प्राप्त होगी। अगर फैमिली बिजनेस है तो थोड़ा ध्यान दीजिएगा, भले ही पैसा आ जाए लेकिन फैमिली बिजनेस अगर आपका है तो झगड़े बहुत होंगे, तालमेल नहीं बैठेगा, छोटी छोटी चीज़ों पर बहस होगी, फाइनेंशियल मैटर्स पर बहुत बहस इस महीने आपके फैमिली बिजनेस में हो सकती है। उन चीज़ों को थोड़ा नज़रअंदाज कर दें तो ये महीना ओवरऑल आपके बिजनेस के लिए अच्छा ही है, आपको अच्छे ही रिजल्ट देके जाएगा, क्योंकि मंगल सप्तम से बारहवें में बैठे रहेंगे और नीच अभिलाषी हैं। अगर आप अपने बिजनेस के लिए कोई लोन उठाना चाहते हैं इस महीने, थोड़ा संभल जाइएगा, थोड़ा रुक जाइएगा। बल्कि मैं कहूँगा इसी महीने नहीं, थोड़ा आने वाले महीनों में भी थोड़ा रुक जाइएगा, क्योंकि मंगल नीच के सप्तम में हो जाएंगे मई में। तो थोड़ा सा अगर लोन आदि के बारे में सोच रहे हैं तो थोड़ा धैर्य रखिए, कुछ महीनों के बाद उसको लेने के बारे में सोचिएगा। और सेम चीज़ मैं इन्वेस्टमेंट के लिए भी कहूँगा, अगर इन्वेस्टर्स ढूंढ रहे हैं अपने बिजनेस के लिए तो डेस्परेट मत हो जाइएगा कि आप, क्योंकि आपके कि आपको पैसा चाहिए ही और कुछ भी आप आ, उसमें कंडीशंस मान लें कि कोई भी वो रेट ऑफ इंटरेस्ट दे रहे हैं, कुछ भी कंडीशंस रख रहे हैं, वो अगर आपने करा एक्साइटमेंट में आकर या जल्दबाजी में, वो बहुत डेस्परेट अटेम्प्ट होगा और आपके बिजनेस में आप वो एक नकारात्मक प्रभाव आपको देकर जा सकता है। इस महीने अच्छा क्या हो सकता है, कुछ नए ऑर्डर्स, जैसा मैंने कहा, अगर बिजनेस बैठ रहा था, बिजनेस अच्छा नहीं चल रहा था, तो ये महीना है कि आपके बिजनेस को एक रीबर्थ मिल सकता है, एक नया चांस मिल सकता है। माइंड में बहुत क्लैरिटी आ जाएगी। जो स्कैटर्ड माइंड था बिजनेस में कि समझ नहीं आ रहा था क्या करना है, वो ठीक होगा, अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी। और हो सकता है कुछ यात्राएं जो आप अपने बिजनेस के लिए लेना चाहते थे कि कहीं आपको ट्रैवल करना है, जहाँ पे आप अपने बिजनेस को प्रमोट कर पाएँ या कुछ सामान ले पाएँ, वो जो नहीं हो पा रहा था, उन सब चीज़ों के लिए बहुत अच्छा है। चेंजेस लाने के लिए महीना बहुत अच्छा है। नेगेटिव क्या होगा, महीने के शुरुआती भाग में कुछ कार्य स्लो हो जाएंगे। अट, मैं ये नहीं कह रहा कि वो बनेंगे नहीं या पूरे नहीं होंगे, स्लो हो जाएंगे, वो फ्रस्ट्रेट आपको करेगा। इनोसेंस, कभी कभी क्या होता है कि फैमिली बिजनेस जैसे मैंने कहा, या फिर हो सकता है आप बहुत किसी पे भरोसा करें और उस इनोसेंस के कारण आपका इस महीने अपने बिजनेस में नुकसान हो सकता है। और सही जगह पर साथ ना मिलना, वो भी आपके बिजनेस को इस महीने नुकसान पहुंचा सकता है। जो लोग बिजनेस करते हैं उनको पता है कि क्रूशियल मोमेंट्स में अगर आपको साथ ना मिले, सपोर्ट ना मिले, तो आप उसका लाभ नहीं उठा पाएंगे और आगे नहीं बढ़ पाएंगे। ये महीना भी कहीं ना कहीं ऐसा दिख रहा है, कुछ क्रूशियल मोमेंट्स में शायद आपको साथ ना मिले और बिजनेस आपका उतना आगे ना बढ़ पाए। अगर आप एनिमल प्रोडक्ट से जुड़ा, गारमेंट से जुड़ा, दवाइयों से जुड़ा, मेटल से जुड़ा और घर के सामान से, ग्रॉसरीज आदि से जुड़ा कुछ भी कार्य करते हैं तो महीना अच्छा है। चलते हैं इनकम, इन्वेस्टमेंट और एक्सपेंसेस की तरफ। जहाँ तक इन्वेस्टमेंट की बात है, पहले उसी से शुरुआत करते हैं। जो शुरुआती दस दिन है ठीक ठाक है, कर सकते हैं। अगर एक रेगुलर इन्वेस्टर हैं कर सकते हैं। नए इन्वेस्टर हैं, थोड़ा सा संभल जाइएगा। महीने के बीच के दस दिन भी ठीक ही दिख रहे हैं। जो अंतिम दस दिन है यहाँ पर इन्वेस्टमेंट में कुछ नयापन ला सकते हैं। ओवरऑल तो महीना अच्छा है। पंचम में पंचम के स्वामी शुक्र भी आ रहे हैं। स्पेकुलेटिव मार्केट्स के लिए तो महीना बहुत अच्छा है। लालच मत करिएगा कि एक साथ बहुत पैसा कमा लिया, वो नुकसान इस महीने देकर जाएगा। जहाँ तक इनकम की बात है, धन स्थान में धनस्थान के स्वामी हैं, वो लग्न के भी स्वामी है, तो बहुत स्ट्रांग धन योग बन रहा है। और लाभ स्थान को शुक्र की दृष्टि इस महीने छः तारीख के बाद मिल जाएगी। और लाभ स्थान के स्वामी आ, मंगल छठे घर में बैठे हैं, जो उनका अच्छा स्थान है, प्रिय स्थान है। कुछ रुका हुआ पैसा भी आ सकता है। और 22 तारीख तक लाभ स्थान पर बृहस्पति की दृष्टि रहेगी, तो पैसा कमाने के लिए महीना अच्छा है। जो पैसा कमाना चाहते हैं, कमाना जानते हैं, एफर्ट्स करते हैं, उनके लिए महीना लाभकारी हो सकता है। खर्चों की बात करें तो खर्चे घर पर बहुत होंगे। घर के सदस्यों पर, घर की मरम्मत पर, अपने करियर के एनहेंसमेंट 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 पर थोड़ा खर्चा आप कर सकते हैं। और इसके साथ ही गाड़ियों पर बहुत खर्चा आपका हो सकता है। घर की जो कुछ घर के जो वृद्ध लोग हैं उनकी सेहत पर भी थोड़ा इस महीने खर्चा ज़्यादा होगा। इसके साथ ही टेक्निकल चीज़ों पर, टेक्नोलॉजी, टीवी हो गया, नया टीवी लेना पड़ सकता है, कुछ टेक्निकल सामान घर का ख़राब हो गया अचानक से, उस पर खर्चा होगा। और महीने के अंत तक आते आते अपने कोई महंगे शौक पूरे करने के लिए भी शायद आप खर्चा थोड़ा ज़्यादा करें। चलते हैं लव लाइफ की तरफ। सबसे पहले नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन की बात करेंगे। जो नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन के लिए महीना अच्छा है, लेकिन शुरुआती दस दिनों में बिल्कुल ट्राई नहीं करना। उसके बाद हो सकता है किसी कॉमन फ्रेंड के थ्रू, किसी ऐसे व्यक्ति के थ्रू जिसको आप दोनों ही जानते हैं, संभावना बन सकती है और महीने के अंत की तरफ दोबारा बातचीत आपकी चालू हो सकती है। जहाँ तक नए रिलेशनशिप की बात है, महीना बहुत अच्छा है। पंचम में पंचम के स्वामी और वो भी शुक्र आ रहे हैं, लेकिन प्रॉब्लम क्या हो सकती है, बहुत सारा एक्साइटमेंट, टू मच एक्साइटमेंट, एक डेस्परेट सा अटेम्प्ट आप करेंगे कि हाँ जल्दी से रिलेशनशिप चालू हो जाए, और उसके चक्कर में अपनी प्रकृति के विरुद्ध कुछ करने का प्रयास करेंगे। ऐसा कुछ कर सकते हैं जो आपके प्रोस्पेक्टिव पार्टनर को पसंद ना आए और उसके कारण चीज़ें खराब भी हो सकती हैं, डिले भी हो सकती हैं। तो महीना अच्छा है रिलेशनशिप स्टार्ट करने के लिए, लेकिन धैर्यपूर्वक तरीके से और ग्रेसफुली आपको आगे बढ़ना है। जहाँ तक जो लोग रिलेशनशिप में हैं उनकी बात करते हैं तो पंचम जो भाव है वो रिलेशनशिप का होता है, वहाँ पे शुक्र आ रहे हैं इसमें, तो ये बहुत अच्छी चीज़ है। थोड़ा ध्यान ये देखना है कि पंचम भाव और शुक्र दोनों ही पाप कर्तरी योग में है, तो आ, कुछ ऐसा ना बोलिएगा जो आपके पार्टनर को या उनकी फैमिली के हिसाब से कुछ नेगेटिव मत बोलिएगा, क्योंकि वो बहुत हर्ट करेगा और उसके कारण वैचारिक मतभेद तो आएंगे ही, एक ऐसा वैक्यूम क्रिएट हो जाएगा जो दोबारा भरना इम्पॉसिबल हो जाएगा। तो अपने शब्दों का चयन आपको बहुत महत्वपूर्ण रखना है इस महीने, उस पर कंट्रोल कर लिया तो महीना रिलेशनशिप के हिसाब से अच्छा है। शुक्र इंटीमेसी के कारक भी हैं, तो एक फिजिकल लेवल पर भी बहुत अच्छी कंपैटिबिलिटी इस महीने आप दोनों के बीच में रहेगी।
और कहीं ना कहीं अगर रिलेशनशिप लंबा चल चुका है तो अगर उसको मैरिड लाइफ की तरफ लेके जाना है, उन चीज़ों की बातचीत के लिए भी ये महीना अच्छा है। पॉजिटिव क्या हो सकते हैं? झगड़े होंगे तो कॉम्प्रोमाइज़ बहुत आराम से जल्दी हो जाएगा, ज़्यादा अफेक्ट नहीं होगा। जो भ्रम की स्थिति उत्पन्न हो रही थी वो दूर होगी इस महीने। एक्साइटमेंट तो दोनों ही साइड से ज़्यादा रहेगा, लेकिन उसको भी कंट्रोल कर लिया जाएगा। अधिकतम जगहों पर कुछ कुछ जगह पर प्रॉब्लम हो सकती है और नज़रअंदाज करना शुरू कर देंगे अपने पार्टनर की गलतियों को, जो आज के समय में बहुत महत्वपूर्ण है। और कुछ ऐसी चीज़ जो आप दोनों के लिए ही अटक रही थी, कुछ ऐसी चीज़ जो आप दोनों नहीं समझ पा रहे थे, उसको ठीक नहीं कर पा रहे थे अपने बीच में, वो कार्य आपका इस महीने बन सकता है। नेगेटिव क्या हो सकता है? अपने पार्टनर को इग्नोर करना। हो सकता है आप अपनी लाइफ में इतने मग्न हो जाएं, आप पार्टीज़ में जा रहे हैं, अपने कार्य पे जा रहे हैं, बिजनेस कर रहे हैं, और कॉन्शियसली नहीं अनकॉन्शियसली शायद आप अपने पार्टनर को इग्नोर करना शुरू कर दें और वो इस महीने में प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। और इसके साथ ही अपने पार्टनर की ज़रूरतों पर ध्यान नहीं देना, किसी भी तरह की हो, वो भी आपके लिए इस महीने प्रॉब्लम्स क्रिएट कर सकता है। मैरिड लाइफ की तरफ चलते हैं। महीना ठीक ठाक सा है। सप्तम भाव पर किसी भी ग्रह का प्रभाव ज़्यादा नहीं रहेगा, बृहस्पति का रहेगा जो कि अच्छा है। सप्तम भाव जो आपका पड़ता है वहाँ पे कर्क राशि बनती है, जो कि बृहस्पति की उच्च की राशि है। तो 22 तारीख तक तो थोड़ी कोई प्रॉब्लम ज़्यादा नहीं आएगी, उसके बाद बृहस्पति का प्रभाव हट जाएगा। सप्तम से जो 12वां स्थान है वहाँ पे मंगल बने रहेंगे। तो ये हाँ, ये बता रहा है कि थोड़े बहुत झगड़े हो सकते हैं और वो अगर हुए तो बहुत एग्रेसिव होंगे। तो कोशिश आपको ये करनी है कि इस महीने झगड़े ना हो, क्योंकि एक बार झगड़ा स्टार्ट हुआ तो बहुत एग्रेसिव रूट पर वो जाएगा। अच्छी चीज़ है कि सप्तम से जो 11वां स्थान है यानी कि पंचम, वहाँ पर शुक्र आ रहे हैं अपनी ही राशि में, तो एक इमोशनल अटैचमेंट भी बढ़ेगा, फिजिकल लेवल पर भी इंटीमेसी बढ़ेगी, लाइकेबिलिटी बढ़ेगी और रोमांस बहुत रहेगा। तो महीना ओवरऑल कहूँ तो अच्छा ही है, बस ईगो क्लैशेस को थोड़ा सा ध्यानपूर्वक हैंडल कीजिएगा। अगर दोनों ही कमाते हैं, दोनों ही काम करते हैं, तो इस महीने ईगो क्लैशेस काफ़ी हो सकते हैं और इन लॉज बहुत परेशान करने वाले हैं, तो उनको किस तरह से हैंडल करना है इस पर पहले से ही विचार करना शुरू कर दीजिएगा। इस महीने के पॉजिटिव पॉइंट्स क्या हो सकते हैं? अंडरस्टैंडिंग रहेगी, फ्लेक्सिबिलिटी दोनों ही साइड से रहेगी, ऊर्जा बहुत अच्छी रहेगी अधिकतम दिनों में आप दोनों के बीच में, क्योंकि लंबा समय होता है, बीच बीच में कुछ पॉइंट्स तो आ सकते हैं जहाँ पे थोड़े क्लैशेस होंगे, लेकिन अधिकतम ऊर्जा बहुत अच्छी रहेगी, एक दूसरे की लाइफ शेयर कर पाएंगे, कुछ मन में बातें चल रही थी वो शेयर कर पाएंगे, वो भी बातें शेयर कर पाएंगे, भले ही वो कुछ मुश्किल बातें भी हों, कुछ कड़वी बातें भी हों, वो भी आप बहुत आराम से, बहुत ढंग से अपने लाइफ पार्टनर के सामने रख पाएंगे और छोटी छोटी चीज़ों में इस महीने आप खुशियाँ ढूंढ लेंगे। नेगेटिव क्या होगा? अचानक से लिया हुआ निर्णय जो आप अपने लाइफ पार्टनर को नहीं बता पाएंगे या नहीं बताना चाहेंगे, वो इस महीने बहुत नेगेटिव प्रभाव देगा। अकेलेपन का एहसास बहुत बार होगा।
और अगर कोई बड़ा नहीं है आपके घर में या कोई गाइडेंस नहीं है आप दोनों के बीच में, तो कभी-कभी इस महीने प्रॉब्लम्स थोड़ी आ सकती है, अदरवाइज तो महीना ठीक ठाक है। स्टूडेंट्स की तरफ चलते हैं। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, महीना ओवरऑल तो ठीक दिख रहा है, आ, क्योंकि पंचम के स्वामी पंचम में ही आ रहे हैं, यानी कि शुक्र छः तारीख को ही आ जाएंगे और वो दसवें घर के भी स्वामी हैं, तो राजयोग बनाएंगे, लक्ष्मी योग भी बनाएंगे, तो ये उनके लिए बहुत अच्छा है जो स्टूडेंट्स जॉब के लिए ट्राई कर रहे थे। आपकी स्टडी पूरी हो चुकी है, आप जॉब ढूंढ रहे थे या फिर पार्ट टाइम जॉब ढूंढ रहे थे, दोनों के लिए ही अच्छा है। और ओवरऑल भी क्योंकि शुक्र एक नैसर्गिक शुभ ग्रह है तो महीना अच्छा रहेगा। एग्जाम्स की बात कर लेते हैं। महीने के शुरुआती दस दिन अच्छे हैं, लेकिन थोड़े मैच्योरिटी आपको लानी पड़ेगी अपने पूरे पढ़ाई के तरीके में, ऑर्गेनाइज रहना पड़ेगा। थोड़ी इमेच्योरिटी झलक रही है जिसके कारण अपना ही नुकसान कराएंगे। जो बीच के दस दिन हैं ये भी अच्छे हैं, यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही। अंतिम दस दिन बहुत शुभ है, यहाँ पे आपका कोई एग्जाम पड़ता है बहुत अच्छा करेंगे। जैसा मैंने कहा पंचम भाव बहुत स्ट्रांग आपका हो रहा है, तो ये महीना बहुत शुभता आपको देखा जाएगा। ध्यान रखना है बस इक्कीस तारीख के आसपास जो स्टडी के कारक है, स्टूडेंट्स के कारक है बुध, वो वक्री हो जाएंगे चौथे घर में, इमोशनल कंट्रोल खो देंगे। तो 21 तारीख के आसपास, 20-21 तारीख के आसपास थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, अदरवाइज तो ये पूरा महीना अच्छा है। आ, थोड़ा बिजी अवश्य रहेंगे, लेकिन ऐसा लग रहा है कि थोड़ा सा, जैसे मैंने शुरू में कहा, ऑर्गेनाइज रहेंगे तो इस महीने में कुछ बहुत अच्छा अपने लिए हासिल कर सकते हैं। स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छा महीना है। सेहत की बात करते हैं। छठे घर में बैठे मंगल दृष्टि डालेंगे क्योंकि लग्न पर, तो बाकी चीज़ों में तो अच्छा प्रभाव देंगे, लेकिन सेहत क्योंकि छठे घर का यहाँ पे रोल आ गया, रोग स्थान है, तो थोड़ी बहुत प्रॉब्लम तो बनी रहेगी। क्योंकि लग्न के स्वामी अच्छी राशि में है, अपनी ही मूल त्रिकोण राशि में है, तो प्रोटेक्शन तो वहाँ से मिलेगी। लेकिन ये भी ध्यान रखना पड़ेगा जो दूसरा भाव है वो मारक स्थान भी होता है। मारक स्थान को कभी भी ये नहीं बोलना चाहिए कि वो मृत्यु देगा, लेकिन कष्ट देता है। तो थोड़ी बहुत सेहत डामाडोल रहेगी। ओवरऑल पेट की प्रॉब्लम बहुत तंग करेगी। बाहर का खाना आपने इस महीने खाया तो अचानक से आपको कुछ इन्फेक्शन आदि हो सकता है, पेट बिगड़ सकता है, एसिडिटी बहुत रहेगी, दांतों की प्रॉब्लम, आंखों की प्रॉब्लम और चेस्ट की प्रॉब्लम ओवरऑल बहुत तंग करेगी। महीने के शुरुआती दस दिन हृदय संबंधित कोई प्रॉब्लम है तंग करेगी और एंग्जाइटी बहुत रहेगी, स्लीप डिसऑर्डर्स रहेंगे। जो बीच के दस दिन है नसों की प्रॉब्लम, यहाँ पे भी स्लीप डिसऑर्डर्स, और कहीं से गिर के आपको चोट भी लग सकती है और जोड़ों के दर्द बहुत तंग करेंगे। जो महीने के अंतिम दस दिन है यहाँ पर आपको आ, गले की प्रॉब्लम, नाक की प्रॉब्लम, इन्फेक्शन, साइनस आदि और स्किन डिसऑर्डर्स बहुत तंग करेंगे। उपाय की बात कर लेते हैं। ये उपाय आपको या तो महीने के पहले शनिवार या महीने के शुरुआती किसी भी दिन कर सकते हैं। शनि मंदिर जाइएगा, शनि मंदिर नहीं है तो हनुमान मंदिर जा सकते हैं।
शनिदेव के सामने या हनुमान जी के सामने आपको चार सरसों के तेल के दिए जलाने हैं और दो घी के दिए जलाने हैं और हर दिए में आपको कुछ काले तिल के दाने डालने हैं और फिर आपको भैरव चालीसा और हनुमान चालीसा का दो दो बार पाठ करना है। इसके साथ ही आपको हलवे का भोग लगाना है। अगर शनि मंदिर जाते हैं तो वहाँ पे भी ये कर सकते हैं, शनि मंदिर नहीं है आसपास तो बजरंग बली के मंदिर में भी ये उपाय आप कर सकते हैं। आशा करता हूँ ये वीडियो आपके काम आएगी। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ आप सभी से अगले वीडियो में, तब तक के लिए ओम।